हुआ अच्छी है नमस्कार दोस्तों सुआगत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रेग्नेंसि नॉलिज हेल्प में दोस्तों आप इस वीडियो में जानेगे कि प्रेग्नेंसि के दौरान यदि आप सपने में सब्सक्राइब को देखती हैं तो इसका क्या उसका अर्थ बेटा और बेटी होने से जोड़ा जाता है हमारे बुजर्गों का कहना है यदि एक pregnant lady अपने सपने में अम्रूत को देखती है तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला बच्चा लड़का होगा बहें यदि एक pregnant और अपने सपने में तो रही को देखती है तो होने वाली बच्चा बेटी होगी तो दोस्तो और इसका एक और रीजन होता है दोस्तो जैसे एक प्रेगनेंट महला के अंदर जैसे वो गर्वरती होती है तो उसके अंदर बहुत सारी बदला होने लगते हैं जिसकी बज़े से भी उन्हें ऐसी इस्तिती में सपने आ सकते हैं यदि आप मतलब जब एक महला प्रेगनेंट होती है तो इस स्ट्रेस की वजए से भी उन्हें ऐसी सपने आ सकते हैं यदि आपने वहीं हमारे बुजर्गों का कहना है कि यदि आपने आपको सपना मॉर्णिंग के टाइम पर आया है तो इस सपनी का कुछ अर्थ खाश अर आपने पके हुए टमाटर को देखा है वहीं आप अगर सपने में किसी भी सबजी को काटते हुए देखते हैं या फिर उसे मतलब आपने किसी और को काटते हुए देखते हैं तो हमारे बुजर्गों का कहना है कि यह सुप संकेत नहीं है थोड़ा इसमें सचेत होने की और बजटार में युय। प्रेगनेसी पे आलु को देखते हैं, दो ये सानी होने, पेटा होने के संके दर्शा है ये ये एतने सब्कने धों और बूठट को देखते हैं, नपें भी बेटा से जोड़ां। काफि सारे ऐसा फल होते हैं जो बेटा और बेटि उझानी जोड़ा होती हैं, यहीं बुजर्गेम मैं सब्कुर्ण daha शेख रिख सब्क WAT का जता है last की बज़य से भी उन्हें सपना आते हैं आप कमेंट करके जरूर बताइए कि आपने अपने सपने में प्रेग्नेंसी के टाइम पे कौन-कौन सपने आप देख रही है तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए साथ ही अगर वीडेयो पसंद आया तो वीडेयो को एक लाइप जरूर किजीएगा साथ ही चैनल पर नहीं आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना साथ ही बैल आइकन को भी दवा दीजिएगा दोस्तों ताकि आपको प्रेग्नेंसी से जोड़ी इसी तरह की वीडियो कर दो करो.